हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि Aspect Ratio Kya Hota Hai. ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए मैंने बनाई है, जो फोटो ली है गूगल से ली है। अब बारी आती है क्या है, देखिए किसी भी फ़ोटो या वीडियो का साइज़, यानी वो किस शेप में है, कितने बड़े शेप में है, कितनी स्क्वायर है, उसको Aspect Ratio कहते हैं। मैं एम बी, के बी या जी बी की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं उसके यानी पोर्ट्रेट की बात कर रहा हूँ कि वो आपको ऐसे देखनी पड़ती है या ऐसे देखनी पड़ती है। आपने देखा होगा कि अगर आप शॉर्ट वीडियो देखते हो तो आपको ऐसे देखना पड़ता है, उसका Aspect Ratio यहाँ पे नौ बट्टे सोलह होगा। अगर आप कोई लॉन्ग वीडियो देखते हो जैसे कि राउंड टू हेल की या कोई न्यूज़ देखते हो आज तक वगैरह, तो आपको ऐसे देखना पड़ता है वो फ़ोन में बड़ा करके, तो उसका होता है सोलह पॉइंट नौ। मैं इसे पॉइंट कहूँगा, जो बीच में दो डॉट दिख रही है वो पॉइंट कहूँगा मैं उसको, क्योंकि मुझे ज़्यादा ईजी होता है। देखिए इसके कई सारे Aspect Ratio होते हैं। थ्री पॉइंट टू ये आपको डी एस एल आर में मिलेगा ज़्यादातर, उसकी स्क्रीन के साइज़ यही होती है। फिर आता है फोर पॉइंट थ्री, ये आपको कंप्यूटर डिस्प्ले में और कुछ पुराने टीवीज़ में मिल जाएगा, आजकल तो वैसे इसका यूज़ होता नहीं है। फिर आता है फाइव पॉइंट फोर, अब तो ये तो बहुत ज़्यादा ही पुराना हो गया है। आपने देखा होगा कि पुराने कंप्यूटर जो कि बहुत ज़्यादा बड़े-बड़े होते हैं, टीवी जैसे डब्बे जैसे, उसमें ये वाला स्क्रीन साइज़ यानी उसकी डिस्प्ले कुछ ऐसी होती थी। फिर आता है यहाँ पे विंड स्क्रीन सोलह पॉइंट दस, तो आजकल के कंप्यूटर और जो कुछ टीवीज़ हैं वो इस साइज़ में आ रहे हैं सोलह पॉइंट दस। जो एल सी डी है घर के आपके L E D L C D होगी वो इस साइज़ की होगी जहाँ तक। फिर ये सोलह पॉइंट नौ इस साइज़ में भी टीवी आता है, और मेरी जो वीडियो आप देख रहे हो, जो भी वीडियो आप देख रहे हो वो इस साइज़ में है, और ज़्यादातर यूट्यूबर वीडियो ये लॉन्ग वीडियो होती है वो इसी साइज़ में बनती है। फिर आता है सिनेमा। आपने कहीं ना कभी ना कभी शायद सिनेमा हॉल में जाके मूवी देखी होगी, या आपने कोई हॉलीवुड मूवी देखी होगी, आपने देखा होगा कि वो लंबी होती है बहुत ज़्यादा और ऊपर से ब्लैक ब्लैक होती है, यानी उसका Aspect Ratio ये होता है। फिर एक होता है सिनेमा, ये भी एक मूवी का एक Aspect Ratio है, इसमें भी कई सारी मूवी लॉन्च होती है। फिर आता है नौ बट्टे सोलह, ये मोबाइल का रेशियो होता है। मेरा जो फ़ोन है अभी नौ बट्टे सोलह में है, यानी कि नौ पॉइंट सोलह में। शायद आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।